तो कैसे हो दोस्तों आज हम इस वीडियो में यह जानेंगे कि Android 11 को पीसी में कैसे इंस्टॉल करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपने इस वेबसाइट को ओपन करना है और आपने स्क्रॉल करना है और नीचे यहां पर आप लेख से तो ब्लिस ओस डाउनलोड यहां से आप डाउनलोड कर सकते हुआ दिस ओस 14 ब्लिस ओस 15 ओस 14 में यह फीचर्स मूझित है मैं ओस 14 को डाउनलोड करता हूँ यहां पर आपने क्लिए करना है और यहां आप देख लीजिए डाउनलोड का उपशन डाउनलोड लेटस वर्जिन और इसे आपने डाउनलोड करना है यह डाउनलोड करने के बाद आपने रूफूस डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद आपने यूएस्बी ड्राइव को प्लक्ट करना है इसके बाद आपने डाउनलोड फाइल में जाना है और आपने रूफूस को ओपन करना है यहां पर आपने आपने फ्लेज डाइव को सिलक्ट करना है और यहां से आपने ब्लिस का ISO फाइल सेलेक्ट करना है यहां से आपने स्टार्ट करना है ओके ओके यहां पर देख लेजिए रेडी हो गया और इसके बाद आप रेडी हो एंड्रोइट 11 को इंस्टाल करने के लिए इससे पहले अगर आपके पास कोई पार्टिशन नहीं है तो पहले पार्टिशन बना लीजिए और अगर आप चाहते हों कि मंदोस को डिलीट करके सिर्फ इंड्रोइट अलोन को इंस्टाल करें तो आप कोई पार्टिशन की ज़रत नहीं है साइज कम असकम 15 जी भी रखना है आपने और शट डाउन कीजिए और इन स्टेप्स को फॉलो कीजिए और आपने बूर्ट की प्रेस करके बूर्ट मेन्यू में जाना है यहां पर आपने बूर्ट मेन्यू में यूएस्बी डराइव को सेलेक्ट करना है कि यहां आप देख सब्सक्राइब बूर्ट अप्शन आगया है नीचे आपने इंस्टॉलेशन पर क्लिक करना है और यहां आपने मोडिफाइब पर्टिशन को ओपन करना है और आपने फ्री पर्टिशन को सेलेक्ट करना है सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपने इन स्टेप्स को फोलो करना है और आपने वही पर्टिशन सेलेक्ट करना है और आपकी मरजी है आप कौन से भी फाइल सिस्टेम पर फार्मेट करना चाहते हो तो कर सकते हो मैं एंटी एक्सेस पर फार्मेट करना चाहता हूं और आपने ग्रप्टू को इंस्टॉल करना है स्किप करेंगे तो आप डूवल बूट नहीं कर पाएंगे और बिस वस इंस्टॉल हो रहा है इसको क्रियेट करना है डिस्क इमेज को नहीं तो योजर डेटा से उनहीं होगा यह रिबूट हो रहा है और यहाँ आप देख सकते हो कि ग्रप्टू का मेन्यो आ चुक रहा है यहाँ से आप विंडोस को भी चला सकते हो अब मैं आपको एंड्रोइड 11 का डेमो दिखाता हूं तो देख सकते हो आप अंड्रोइड 11 सकस्क्री इंस्टॉल हो चुका है यहाँ पर आप अंड्रोइड वर्जिन देख सकते हो और अगर आप अंड्रोइड 11 को अनिस्टॉल करना चाहते हो और गरप 2 को भी अनिस्टॉल करना चाहते हो तो यह स्टेप्स फॉलो कीजिए आपने टर्मिनल को AZA Administrator ओपन करना है सब्सक्राइब यहां से आपने डिस्क पार्ट को खोलना है और लिस्क पे आपने उस डिस्क को सिलेक्ट करना है जहां पर आपने विंडोस को इंस्टॉल किया हुआ है और यहां से आपने लिस्ट पार्टिशन से पार्टिशन वन को सेलेक्ट करना है और इस पार्टिशन को आपने लेटर एक्स से असाइन करना है इसके बाद आपने डिस्क पार्ट को एक्जिट करना है और पार्टिशन एक्स को उपन करना है जहां पर आपने डायरेक्ट्री क कंद अब देना है नीचे आप देख सकते और आपने यह एक एक माड़ देना है जिससे गलब तूर रिमूव हो जाएगा और अद्रोइट 11 के फाइल को रिमूव करने के लिए आपने इस पार्टिशन को बिलीड करना है और यहां देख लीजिए आप डूवल बूट रिमूव हो चुका है और एंड्रोइड एडवान मुकमल तोर पर अनिस्टाउल हो चुका है तो आपको यह वीडियो कैसी लगी और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो आपने सब्सक्राइब कीजिए